कम। चलिए आज हम जो सॉल्व करेंगे वो आपका Rs Aggarwal का बुक क्लास सेवन का जो आपका चैप्टर है कॉन्ग्रुएंस, उसका आज हम क्वेश्चन नंबर फाइव, सिक्स और सेवन सॉल्व करेंगे। चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आएगी वीडियो को लाइक करेगा, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करेगा। चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं। तो दोस्तों चलिए इसको हम शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है कि इन द एडजॉइंग फिगर, यानी संलग्न फिगर है जो ए बी जो इक्वल है ए सी के एंड बी डी जो इक्वल है डी सी के, तो prove that triangle A D B congruent triangle A D C and hence show that, यानी इसमें कंडीशन पता करने कहता है। फिर तो यहाँ पर दिया हुआ है एंड हैंड्स सो दैट, तो यहाँ पर क्या है एंगल ए डी बी बराबर इक्वल आपका एंगल ए डी सी बराबर 90 डिग्री। इसको भी समझना है, इसको भी कि एंगल बी ए डी बराबर इक्वल आपका एंगल सी ए डी, इसको भी समझना है। तो आइए समझते हैं इसको। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर देखिए, तो हमारा यहाँ पर सबसे पहले हम गिवन वगैरह देख लेंगे इसमें क्या है। तो यहाँ पर पहले हमारा जो दिया हुआ है कंडीशन जिसका निकालने का था, हम लिखेंगे यहाँ पर कि triangle, triangle A B D, triangle A B D and triangle A C D, यहाँ पर ये एक हो गया, यानी आपका यहाँ पर दिया हुआ है देखिए ए बी डी, ये एक आपका क्या है ट्रायंगल हो गए, ए बी डी एक ट्रायंगल हो गया और वैसे ही ट्रायंगल ए सी डी हो गया एक ट्रायंगल। ओके, इसमें यही दिया हुआ है ना। चलिए तो हमने इसलिए ये लिखा। अब इसमें कॉमन देख लीजिए कि ए डी, ए डी बराबर ए डी, ये दोनों जो हैं वो कॉमन हो गए, ए डी बराबर ए डी कॉमन हो गए। क्यों? ए डी ए डी, देखिए यानी ये आ, आप इसको कहेंगे ए बी डी एक ट्रायंगल हो गया ना, और वैसे ए सी डी एक ट्रायंगल हो गया, हो गया ना। तो ए और डी इसके लिए भी काम कर रहा है और इसके लिए भी काम कर रहा है। क्या कर रहा है, इसके इस साइड वाले के लिए भी कर रहा है, यानी ए बी डी के लिए भी काम कर रहा है और ए सी डी वाले ट्रायंगल के लिए भी काम कर रहा है। तो यानी ये इसका भी हुआ ए डी और इसका भी हुआ, इसलिए कॉमन हुआ ये। अब यहाँ पर गिवन क्या दिया हुआ था कि ए बी, ए बी जो है वो इक्वल है ए सी के, तो ये गिवन है एक, यानी साइड हो गया, यानी ए बी और ए सी एक साइड हो गया, इक्वल है यानी दोनों बराबर हैं। अब बी डी, अब जैसे देख लीजिए बी डी, तो बी डी जो इक्वल है सी डी के, तो ये भी एक आपका क्या हुआ गिवन हो गया, ये भी इक्वल है, यानी साइड साइड और ये आपके साइड हो गए, साइड साइड साइड। तो इसको हम किस तरह का लिखेंगे कंडीशन के आधार पर कि क्या दिया हुआ है कि A B D, A B D congruent, A B D congruent triangle A D C, यही पता करने का आता है ना कौन से कंडीशन के आधार पर है। तो निकल गया कि एस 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 कंडीशन के आधार पर है, एस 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 कंडीशन के आधार पर है।
ये क्वेश्चन सॉल्व हुआ, ये भी साइड हुए, ये भी साइड हुए, ये भी साइड हुए, तीनों आपके साइड हो गए। अब ये, ये तो हमने निकाल दिया। अब इसमें जो आपका यहाँ पर दिया हुआ है कि एंगल ए बी आपका ए डी बी बराबर ए डी सी 90 डिग्री का है, और ये दूसरा एंगल बी ए डी बराबर सी ए डी एंगल हो गया। तो ये किस लिए है, इसको भी समझना है। तो आइए, तो हम सबसे पहले इसका बनाएंगे फिर इसका, इसी के साथ हमारा समझना है। चलिए चलिए दोस्तों, इसी के बारे में हम इसको समझेंगे, थोड़ा इसको लगा देते हैं, चलिए ठीक है। तो आइए इसको भी समझ लेना है। तो सबसे पहले हमको क्या करना है, यहाँ पर लिखना है कि angle B A D, angle B A D जो इक्वल है एंगल सी ए डी के, इसका भी समझ जाएंगे और इसका भी समझ जाएंगे एक ही में, ठीक है। तो ये क्या है, ये है सी पी सी टी है। क्या है, सी पी सी टी, जो आपका angle B A D equal है एंगल सी ए डी के सी पी सी टी है। सी पी सी टी यानी क्या होता है कि आपका corresponding part of the corresponding part of congruent triangle, ये होता है इसका full form, corresponding part of congruent triangle, ये इसके इक्वल है, ठीक है। अब एंड, एंड एक और इसमें है जो angle A D B, A D B जो आपका इक्वल है ए डी सी के, तो ये भी क्या है, corresponding part of congruent triangle. A D B जो आपका इक्वल है किसका, ए डी सी कहता है। ये, ये दोनों क्या है, corresponding part of the congruent triangle, ठीक है। तो ये हमने निकाल लिया इसको, लेकिन बट, बट इसमें angle A D B plus angle A D C, ये वाला जो 90 डिग्री का है, ये दोनों कितने हैं, 180 डिग्री के। लीजिए अब तो निकल गया ना, क्योंकि इसमें एंगल ए डी बी हम सिर्फ लिखे हैं बराबर में एंगल ए डी सी, तो ये दोनों आपका क्या गिवन दिया हुआ है कि 90 डिग्री का दिया हुआ है। तो 90 डिग्री का क्यों, क्योंकि ये भी आपका 90 डिग्री का हुआ ट्रायंगल और ये भी आपका 90 डिग्री का ही हुआ एंगल, मतलब angle angle sorry angle angle, ठीक है। तो यानी इनको इनको जोड़ दीजिए तो आपका 180 डिग्री का आता है ना। तो ये जब 180 डिग्री का आया तो ये आपका लाइनियर पेयर कहलाया। क्या कहलाया, लाइनियर पेयर, ठीक है, समझ में आया। तो हमने हैंड्स प्रूव्ड कर दिया, तो इसका भी हमने सॉल्व कर दिया, इसका भी, इसका भी, ये कंडीशन के आधार पर हुआ। चलिए अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, देखिए, देखिए दोस्तों क्या लिखा हुआ है कि इन, क्या दिया हुआ है, in the adjoining figure, in the adjoining figure A B C is a triangle in which A D is the bisector of angle A. If A D, इसको कहेंगे हम perpendicular, perpendicular B C, so that triangle A B C is isosceles, ये दिया हुआ है। तो इसको हिंदी में समझ लें हम, यानी कि यहाँ पर दिया हुआ है एडजॉइंग फिगर, यानी संलग्न आकृति है। ये संलग्न आकृति है में एक संलग्न आकृति में ए बी सी एक त्रिभुज है जिसमें ए डी जो है ए का समद्विभाजक है, यानी बाइसेक्टर यानी समद्विभाजक होता है, तो समद्विभाजक है ए डी ए के, यानी एंगल ए के। ओके, इसमें ये है। तो यदि A D perpendicular B C, A D perpendicular B C, तो दर्शाए, दर्शाए कि ट्रायंगल ए बी सी जो है वो समद्विबाहु है कि नहीं, ये हमको पता करने कहता है इसमें। तो आइए इसको भी हम बड़ा आसानी तरीके से सॉल्व करेंगे दोस्तों। चलिए तो हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे। आइए तो हमारा यहाँ पर गिवन क्या दिया हुआ है कि गिवन, गिवन जो दिया हुआ है in triangle A B C A D is the bisector, is the bisector of angle A, तो दैट इज ये है दिया हुआ। ओके, इसमें यही दिया हुआ है। तो यहाँ पर और गिवन दिया हुआ है कि B A D, B A D जो है इक्वल है एंगल सी ए डी के। बी ए डी यहाँ पर जो बी ए डी जो है वो इक्वल किसके है, सी ए डी के, दोनों एक जैसा है। ओके, तो इसमें कंडीशन भी निकलेगा हमारा, आराम से कंडीशन भी हमारा निकल जाएगा। लेकिन उससे पहले यहाँ पर और भी गिवन दिया हुआ है कि ए डी, ए डी जो है परपेंडिकुलर है बी सी के। तो टू प्रूव, इसमें हमारा जो प्रूव जो करना है कि triangle A B C, A B C is an isosceles triangle, तो ये पता करना है कि आपका ट्रायंगल ए बी सी जो है वो समद्विबाहु है कि नहीं, ये पता करने का है। तो प्रूफ, तो प्रूफ जो है कि in triangle A B D, A मतलब A D B, sorry A D B and triangle A D C, तो यहाँ पर ए डी बराबर ए डी जो है वो कॉमन है। क्या है, कॉमन। यहाँ पर जो आपका दिया हुआ है, ये आपका 6 नंबर का क्वेश्चन है ना, तो दिया हुआ है जो कि triangle A D B, A D B and A D C common है, मतलब ये आपका यही प्रूफ करना है इसमें, ये हमको समझना है। तो यहाँ पर ए डी और ए डी यानी ट्रायंगल, यानी ट्रायंगल ए डी बी जो हो गया और and triangle A D C जो हो गया, ये किसके कॉमन है, यानी ये A D B, A D B और ए डी सी, और यहाँ पर बीच वाला जो ए डी, ए डी ये क्या हो गया, कॉमन हो गए। कैसे कॉमन हो गए कि क्योंकि ये ए डी बी के लिए भी काम कर रहा है ए डी और ये ए डी सी के लिए भी काम कर रहा है ए डी, तो इसलिए ये दोनों कॉमन हो गए। तो इसीलिए हमने लिखा ये ए डी बराबर ए, ए डी कॉमन है। ओके, तो ये कॉमन हो गए। अब यहाँ पर जो दिया हुआ है कि बी ए डी, बी ए डी जो आपका एंगल दिया हुआ है वो किसके इक्वल है, सी ए डी के। तो यानी ए डी जो है, A D is the bisector, bisector किसके है, समद्विभाजक किसके है, तो एंगल ए के भाजक है, समद्विभाजक है। ये आपका क्वेश्चन में ही दिया हुआ है इसलिए हमने लिखा। तो यहाँ पर angle A D B, A D B बराबर A D C, angle A D C, ये एंगल भी हो गए और ट्रायंगल भी हो गए। जुड़ जाने के बाद अगर ए डी ए डी जुड़ जाता है दोनों में तो वो क्या होता है, ट्रायंगल में आ जाता है। अलग करें इसको ए डी को तो वो आपका, आपका एंगल में आ जाएगा। तो ये दोनों जो है वो क्या है, ईच 90 डिग्री के हैं, 90 डिग्री के, यानी ए डी परपेंडिकुलर बी सी, ये दोनों जो है वो 90 डिग्री के है। यहाँ से देखिए ए डी ये और आपका perpendicular A D perpendicular B C, यहाँ से यहाँ, तो इस, इसी को, इसी लाइन को ना परपेंडिकुलर कहते हैं। तो ये परपेंडिकुलर हुआ, तो ये 90 डिग्री का यहाँ से भी बनता है कि ए डी बी यहाँ पर भी आपका 90 डिग्री का बन गया और ए डी सी यहाँ पर भी आपका 90 डिग्री का बन गया। तो इसलिए आपका A D perpendicular B C, okay, इसमें आपने ये समझ लिया होगा, ये 90 डिग्री का हो गए। तो अब हम लिखेंगे ट्रायंगल ए डी, क्या लिखेंगे, A D B, A D B congruent triangle A D C. तो ये क्या हुए, कौन से कंडीशन के आधार पर हुए, ए एस ए के कंडीशन के आधार पर हुए, ठीक है, ए एस ए कंडीशन के आधार पर हुए, यानी कि एंगल साइड एंगल, क्योंकि एंगल और एंगल ये दोनों एंगल एंगल हैं और साइड क्या है, बस बीच वाला ए डी ए डी एक साइड हुए, ठीक है, ए डी ए डी एक साइड हुआ। तो यही आपका A S A, A S A condition के आधार पर हुआ। लेकिन इसमें जो आपका दिया हुआ है कि ए बी बराबर ए सी, इसमें ए बी बराबर ए सी जो है वो सी पी सी टी है, यानी corresponding part of congruent triangle. तो इसमें हेंस जो हेंस जो दिया हुआ है कि हमने प्रूफ जो किया कि ट्रायंगल ए बी सी क्या है, ये आइसोस्केल है, हाँ, तो is an isosceles triangle, ठीक है दोस्तों। तो ये हमने निकाल दिया आइसोस्केल्स ट्रायंगल, ये आपको अच्छे तरह से समझ में आ गया होगा। यानी कोई आपका इस तरह का क्वेश्चन है जिसका आपका कंडीशन निकल जाए, तीन, तीन चीज इसका इक्वल हो जाए तो वो आपका कंडीशन में आ जाता है, तो वो आपका ये क्वेश्चन इस तरह का बन जाता है, ठीक है। तो ये आपने हमने छठे नंबर का क्वेश्चन सॉल्व कर दिया। अब आइए सातवां सॉल्व करेंगे। सातवां बड़ा ही आसान है, चलिए दोस्तों, तो हम यहाँ पर निकाल लेते हैं आपका सातवां क्वेश्चन जो दिया हुआ है, फिर हम आठवां क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे अगले पार्ट में। तो ये देखिए आपका अगला क्वेश्चन है कि इन द एडजॉइनिंग फिगर, यानी संकलन फिगर जो है वो क्या है, ए बी जो इक्वल है ए डी के, ए बी यहाँ पर ए बी जो है इक्वल है ए डी के और सी बी जो इक्वल है सी डी के। तो यहाँ पर प्रूव क्या करना है, prove that triangle A B C, triangle A B C congruent triangle A D C, यही प्रूव करना है। तो आइए, तो इसको भी हम बड़ा ही आसान तरीके से सॉल्व कर लेंगे दोस्तों। चलिए इसको भी हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर in, in the figure, in the figure A B जो आपका दिया हुआ है, ए बी जो किसके है, ए डी के इक्वल है, और सी बी जो इक्वल है सी डी के इक्वल है। तो इसमें टू प्रूव, प्रूव जो करना है कि triangle A B C congruent है कि नहीं ट्रायंगल ए डी सी के, यही प्रूव करना है। तो इसमें हम क्या करेंगे, ए सी और ए सी ये दोनों कॉमन हो जाएंगे, क्योंकि आपको इसमें क्वेश्चन को ध्यान से देख लेना है कि देखिए कोई इस तरह का, इसमें भी एक ट्रायंगल है, इसमें भी ट्रायंगल है और दोनों जुटा हुआ है, तो किस लाइन से बीच में जुटा हुआ है उसको ध्यान देखना है। यानी ये इसके लिए भी काम करेगा और इसके लिए भी, ए सी और ए सी, ए सी ए सी इसके भी लिए काम कर रहा है उसके लिए, यानी ए बी सी ट्रायंगल के लिए भी काम कर रहा है और ए डी सी ट्रायंगल के लिए भी काम कर रहा है, यानी ए सी ए सी कॉमन हो गए। तो इसमें गिवन क्या दिया हुआ है कि ए बी जो है इक्वल है किसके, ए डी के, ये आपका एक गिवन हो गया, यानी दिया ही हुआ है क्वेश्चन में। और यहाँ पर सी डी, सी मतलब सी बी, सी बी जो है किसके, आपके गिवन दिया हुआ है इक्वल जो है सी डी के, तो ये भी आपका गिवन है। तो देखिए इसमें हमारा कंडीशन निकल के आ गया, क्योंकि ये कॉमन है यानी ये भी साइड हुए ना, ये भी गिवन दिया हुआ है यानी ये भी साइड हुआ ही, क्योंकि आपका ए बी जो इक्वल है ए डी के, यानी ये, ये साइड हुआ, तो ये भी साइड और ये भी आपका साइड ही हुआ। तो यानी triangle A B C congruent हैं ए डी सी के, तो कौन से कंडीशन के आधार पर, एस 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 कंडीशन के आधार पर। तो इस तरह का आपने इ-, इस वाला भी क्वेश्चन सेवन नंबर का क्वेश्चन भी सॉल्व कर लिया, तो ये हमने सॉल्व कर लिया। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, आठ मान नौ फिर दस, ऐसे ऐसे करके आपका सारा क्वेश्चन खत्म होगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए मिलते हैं हम अगले टॉपिक के साथ।